दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि whatsapp chat को जो उसका shortcut होता है, किसी भी whatsapp chat के shortcut को अपने मोबाइल के होम स्क्रीन पर कैसे आप ला सकते हो। देखिए, whatsapp पर बहुत सारे ऐसे आपके कांटेक्ट होते हैं जिनसे आप बार बार बात करते हो, ठीक है। अब बार बार आप whatsapp को ओपन करोगे, बार बार कांटेक्ट को सर्च करोगे, ठीक है, और फिर उससे बात करोगे, बहुत सारा समय बर्बाद हो जाता है। और आपको पता है कि whatsapp पर बहुत सारे chat मैसेज आते हैं, ग्रुप मैसेज आते हैं। इससे होता क्या है कि जिससे आपको अपना बात करना हो रेगुलर, जैसे आपका कोई बिजनेस फ्रेंड हो गया या फिर बिजनेस से रिलेटेड कोई बात करना हो, तो वो chat बहुत नीचे चला जाता है, तो आपको बार बार उसको खोजना पड़ता है। अच्छा ये होगा कि जिससे आप बार बार chat कर रहे हो उस कॉन्टैक्ट का जो है एक shortcut जो है अपने मोबाइल के स्क्रीन पर जो है होम पेज पर ही डाल दो, जिससे आप क्लिक करो और आपका वो chat ओपन हो जाए और डायरेक्ट उनसे आप वहां पर बात कर सको। तो कैसे ये कर सकते हो वो चीज़ यहाँ पर आप जान लीजिए। बहुत सारे आपके कमेंट मिले हैं मुझे। पहले इसको सीख लेते हैं हम लोग। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले आपको अपने whatsapp को यहाँ से ओपन करना है अपने मोबाइल पर, ठीक है। उसके बाद आप जो है देखोगे कि इस तरह का पूरा मैसेज आपको आ जाता है, जो जो जिन लोगों से ये बात होता है, जो भी ग्रुप मैसेज होता है, सारा इस तरह से मैसेज रहता है। अब मैं एग्जांपल लेता हूँ कि ये मेरा कॉन्टेक्ट है, ठीक है, इसका नाम है वेस्टिज रूसब, ठीक है। अब मान लीजिए कि इनसे मुझे बार बार बात करना है, ठीक है, इनसे बार बार बात करना है तो बार बार मैं ओपन करूँगा तो बार बार इनका नाम सर्च करना होगा, क्योंकि ऊपर जितने chat मैसेज आएंगे तो इनका chat नीचे चला जाएगा, तो बार बार ढूंढने में मेरा समय बहुत बर्बाद होगा। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम इनके chat को ओपन करेंगे, इनका shortcut बनाएंगे। हम यहाँ chat को ओपन करेंगे, इस तरह से इनका chat देखिए ओपन हो गया। अब क्या करना है हमको, यहाँ पर देखिए ऊपर में आपको तीन बिंदु दिखाई दे रहा है, इसको हम लोग क्लिक करेंगे। क्लिक जब कीजिएगा तो आप देखोगे कि यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पर नीचे में एक मोड़ का ऑप्शन रहेगा, मोड़ के ऑप्शन के ऊपर में आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको देखिए एक ऐड shortcut का ऑप्शन मिल रहा है, ऐड shortcut के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। इसको क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से ऑप्शन आएगा और यहाँ पर जो है आपको इसको ऐड को क्लिक करना है, ठीक है। ऐड को जब आप क्लिक कर दोगे तो आपके मोबाइल के होम स्क्रीन पर, डेस्कटॉप पर इनका जो है एक shortcut जो है ना आपका आइकन चला जाएगा, जिसे देखिए आपके कॉन्टेक्ट के नाम से इनका नाम भी था वेस्टिज रूसब, ठीक है, जो कि हमने सेव किया हुआ है अपने मोबाइल नंबर में।
और फिर जो है इनका अब डायरेक्ट क्या होगा इससे बेनिफिट, इनको आप जैसे ही क्लिक करोगे इनका chat मैसेज ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो कैसे करना है आपको, बस इसको एक बार क्लिक कर देना। जिस तरह से आप दूसरे आइकन को ओपन करते हो ठीक उसी प्रकार से आप इसको एक बार क्लिक कर दीजिए, ओपन हो जाएगा ये chat और डायरेक्ट इनसे आप इनसे बात कर पाओगे। देखिए एक ही बार में क्लिक होकर ओपन हो गया और फिर आप इनसे बात कर सकते हो। तो जो भी आपके ज़रूरी कॉन्टेक्ट हो इसका shortcut बना के आप इस तरह से रख सकते हैं होम पेज पर और डायरेक्ट उनसे आप यहाँ पर बात कर सकते हो। ठीक है, आपको समय बहुत बच जाता है इससे। दूसरा, इसको रिमूव करना भी बहुत आसान है। आपको क्या करना है, ये जो आइकन है इसको थोड़ा देर अपने फिंगर से दाबे रखना है, उसको टैप टैप करके रखना है। जैसे ही टैप करके रखोगे तो आपके पास ये ऑप्शन आ जाएगा। ये तीन ऑप्शन देख रहे हो ना, select item, remove from home, app info. तो आप रिमूव फ्रॉम होम को आप क्लिक कर देना, ये आपके डेस्कटॉप से रिमूव हो जाएगा। तो जब भी चाहो इसको आप रिमूव भी कर सकते हो और ला भी सकते हो, ये आपकी मर्जी है। बहुत आसान है। जिस कॉन्टेक्ट से आपको बहुत ज़्यादा बात हो रहा है उसका shortcut बना के रख लीजिए और हमेशा उससे बात करते रहिए, आपको जो है समय बचत हो जाता है। अगर आप घर से सोशल मीडिया मार्केटिंग जॉब करना चाहते हैं तो दोस्तों एक लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में, आप उसको फॉलो कर सकते हैं। तो मैंने आपको यहाँ पर बताया कि whatsapp के किसी भी chat का shortcut आप बना के अपने मोबाइल के होम स्क्रीन पर कैसे रख सकते हो और अपना समय बचा सकते हो। यहाँ आई बटन में आपको और भी whatsapp रिलेटेड वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप उसको वॉच करना और अपना नॉलेज आप यहाँ पर बढ़ा सकते हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और कमेंट कर दें। कोई क्वेश्चन हो, डाउट हो, एडवाइस हो, कमेंट कर दें। किसी नए टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो कमेंट कर दें। आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप और दूसरे सोशल लिंक को ज़रूर फॉलो कर लीजिए दोस्तों, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप मुझसे फ़ोन पर बात करना चाह रहे हो तो कॉल मी फॉर एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर से इंस्टॉल करके डायरेक्ट मुझसे आप बात कर सकते हो। आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे दोस्तों। और एक रिक्वेस्ट है, आप अपना बहुमूल्य कमेंट ज़रूर कीजिएगा वीडियो कैसा लगा है, क्योंकि आपके कमेंट से बहुत हिम्मत और मोटिवेशन मिलता है नए वीडियोस बनाने के लिए। तो उसको आप जो है मिस ना करें और प्लीज़ जो है वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कर दें। दिल से धन्यवाद।